नमस्कार इस वक्त की सबसे बड़ी खबर ने भारत के लोगों की उम्मीदों को फिर से जिन्दा कर दिया है जो उम्मीदें चंदर्यान 2 मिशन के चलते चंदर्मा की सतह पर दब गई थी और उस दबी हुई उम्मीदों को एक बार फिर से जीवीद करने का समय आ गया है चंदर्यान 2 मिशन में हमारा रोवर लेंडर अच्छे से लेंड ना कर सका लेकिन हर भारतिये को उस समय बहुत मायूसी मिली थी क्योंकि भारत के 130 करोड जनता चंदर्यान 2 मिशन के साथ अपने दिल को जोड़ कर बैठी थी बले ही उस मिशन में हम अनसेकसफफुल रहे हों लेकिन उस अनसेकसफफुल मिशन में हमें बहुत सी जानकारियां हासिल हुई हैं ये कहना है इसरो के चीफ के सीवान का और उन्होंने चंदर्यान 3 मिशन को लेकर बहुत बड़ी अपडेट दे दी है और जिस अपडेट का इंतिजार भारत के 130 करोड भारतियों को था दोस्तों इसरो के चीफ ने ये सभी बातें UPES युनिवरस्टी में अपने उन युवाओं को प्रेणा देते हुए बोली है और साथ में ही ये प्रेणा उन युवाओं को नहीं है बलकि भारत के सभी लोगों को एक मैसेज है कि इस इसरो अपनी तैयारी फिर से शुरू कर रहा है चंदरयान थ्री मिशन को लेकर दोस्तों इसरो के चीफ के सिवान का मैसेज देने का अंदाल कितना निराला है आप इसे ऐसे बात से समझे कि UPES युनिवरस्टी के उन स्पेस सेक्टर में इंट्रेस्ट रखने वाले युवा है साथ में ही भारत के 130 करोल लोगों को भी उन युवाओं के जरी आज मैसेज भे दिया है इसरो के चीफ के सिवान ने 130 करोल भारतियों को ये संदेश दिया है कि चंदरयान थ्री मिशन फिर से शुरू होने वाला है और हम अपने आखरी स्टेजिस पर पहुँचने वाले ह इस युवाओं को एक अपना विभाशन देती हुए उन्होंने कहा है कि स्पेस के सेक्टर में युवाओं के लिए उपर्चुनिटी बहुत चिपी हुई है और आज भारत के युवाओं को नासा जैसी स्पेस एजनसी में काम करने की कोई जरूरत नहीं है आज अपनी वो प्रतिवा इसरो के अंदर दिखाए और उसे जो उसकी प्रतिवा है उसके अनुसार उसे आवोर्ड भी मिलेगा आज इसरो की खुद की कमाई है दुनिया भर की 300 से भी ज़्यादर सेटलाइट इसरों ने बेज़ दी हैं और भारत का युवा अपनी प्रतिवा इसरों में भी दिखा सकता है और जो समान वो डिजर्व करता है भारत के 130 करोड भारतियों से साइंटिस्ट को देने वाले हैं दोस्तों इसरों और 130 करोड भारतवासी एक दूसरे से जुड़े हुए हैं इसरों की धड़कन आज 130 करोड भारतवासियों के दिल में धड़कती है इसरों अगर पैसा कम मिलता है तो भारतवासी कहते हैं कि हमारे से पैसा ले लीजिए, एक्स्ट्रा पैसा ले लीजिए, एक्स्ट्रा टेक्स काट लीजिए, इसरो के नाम का लेकिन इसरो के पास पैसों के कमी नहीं होनी चाहिए और हमारा एक भी साइंटिस्ट आज इसरो को छोड़कर नासा जैसी स्पेस एजंसी में काम करने के लिए नहीं जाना चाहिए यही कारण है कि इसरो के चीफ के सिवान ने युनिवर्स्टीस की तरफ रुक किया है ताकि अपनी युवाओं को उनिवर्स्टी से निकाला जाए और इसरो के अंदर डाला जाए और वहाँ पर उसे काम लिया जाए और उसकी प्रतिभा का एक सही से मुल्यांकन करकर उसे सुविधाएं भी दी जाए और उसे सम्मान भी दिया जाए आज 130 करोड भारतवासी अपनी पलकों पर विठा लेंगे उस साइंटिस्ट को जो साइंटिस्ट भारत के इसरो के लिए काम करता हुआ चंदरियान या मंगलयान मिशन के लिए कोई अच्छा काम करता है तो और उन साइंटिस्टों का सम्मान आज इतना बड़ा मिलेगा जो सम्मान उसे नासा के अंदर काम करके ने मिल सकता नासा में अमेरिका की संस्ता है अमेरिका के लोग उसे कितना सम्मान देंगे अमीर की राश्टरपती एक बार बोल देगा कि हाँ इंडियन कम्यूनिटी बहुत अच्छी है तो उससे क्या भारतिया लोग खुश हो जाएंगे बलकि भारतिया लोग तो तब खुश होंगे जब भारत में रहेकर इसरो का नाम रोशन करके वो साइंटिस्ट अपना परचम दुनिया की स्पेस एजन्सी में सबसे उचा ले रहेगा यही कार्ण है कि इसरो के चीफ अब युनिवस्टीस पर फोकस कर रहे है और जो भारत की उनिवस्टीस के अंदर पढ़कर नासा के अंदर काम करने के लिए जाते हैं उन परतिभाओं को भारत के अंदर ही रोका जाए यह मास्टर प्लान इसरो के चीफ ने तयार कर लिया है और वहाँ पर युनिवस्टीस में भाशन देकर इसरो के चीफ के सिवान मेहनत कर रहे हैं उन्हें बता रहे हैं कि इ इस तो पी को जरूरत है आप जैसे युवाओं की और भारत के लोगों को भी आपकी जरूरत है क्योंकि आने वाले समय में हमारा स्पेस सेशन भी वोने वाला है और अलग-अलग eer भारत के पर गले करे हम कलने वाले हैं मंगल यान 2 भी चलने वाला है इसी के साथ सूर्य के ऊपर भी एक कमारा मिशन जाने वाला है तो मिशन बहुत जादा है और युवाओं की कमी है युवाओं को हम एक साथ लाएंगे प्राइवेट सेक्टर की भी एक जॉइंट वेंचर के रूप में काम लेंगे और इसी के च हाँ